नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे किसानों को अब मिलेगी मौसम की सटीक जानकारी के बारे में। किसानों को अक्सर मौसम की मार का सामना करना पड़ता है। हालांकि अब बिहार में मौसम की स्थिति पर निरंतर नजर रखने और इससे प्राप्त जानकारी का फायदा किसानों को मुहैया करवाने की तैयारी हो रही है। इसको लेकर जल्द ही ऑटोमेटिक मौसम केंद्र की स्थापना करने की तैयारी हो रही है। इसके तहत ही अब सभी आठ हजार तीन सौ छियासठ पंचायतों में ऑटोमेटिक मौसम केंद्र को स्थापित करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है, जिसके बाद अब आने वाले छह महीने में राज्य के सभी पंचायतों में ऐसे केंद्र को स्थापित करने का काम पूरा कर लिया जाएगा। योजना एवं विकास विभाग के स्तर से इसकी समुचित मॉनिटरिंग शुरू की जा चुकी है। इसको लेकर कि केंद्र सरकार पहले ही चौदह करोड़ रुपए भी जारी कर चुकी है। राज्य सरकार ने भी एक सौ चौवालीस करोड़ रुपए जारी करने का फैसला सुनाया है। चालू वित्तीय वर्ष में इस योजना को पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, किसानों को फायदा पहुंचाने के इरादे से शुरू किए जा रहे ऑटोमेटिक मौसम केंद्र को समय के तौर पर जोड़ने वाले से प्राप्त आंकड़ों का राज्य स्तर पर आकलन करने के लिए बिहार मौसम सेवा केंद्र की स्थापना पहले से ही की जा चुकी है, जहां पर जल्द ही राष्ट्रीय स्तर के कुछ मौसम वैज्ञानिकों की भी तैनाती हो जाएगी। राज्य के सभी पंचायतों में मौसम केंद्रों की स्थापना होने से राज्य के सभी हिस्से के मौसम के बारे में सटीक जानकारी अब किसानों को समय समय पर मिलती रहेगी। इतना ही नहीं, बिहार के अलावा सभी पाँच सौ चौंतीस प्रखंड स्तर पर भी ऑटोमेटिक मौसम केंद्र की स्थापना की जा चुकी है। लगभग सभी प्रखंडों में इसमें काम करना भी शुरू कर दिया है। खबरों की माने तो जिन प्रखंडों में इसने अभी तक काम करना शुरू नहीं किया है, वहां भी जल्दी इसकी शुरुआत हो जाएगी। प्रखंड के बाद अब पंचायत स्तर पर ऐसे केंद्रों के काम शुरू कर देने से अब नीचे स्तर तक मौसम की सही जानकारी मिलना आसान होगा। लोगों को मौसम की हर जानकारी अब आसानी से मिलेगी। इसके आधार पर राज्य स्तरीय और क्षेत्रवार मौसम की एकदम सही रिपोर्ट तैयार करने में काफी आसानी होगी। मौसम के हर पल बदलते मिजाज और इस के आपदा के रूप में तब्दील होने के बारे में सही जानकारी होगी, जिसके तहत किसानों को ठनका, आंधी तूफान, भारी बारिश समेत तमाम प्राकृतिक आपदाओं के बारे में स्थानीय लोगों को सटीक जानकारी मिलेगी। किस क्षेत्र का मौसम कैसा होगा और कब बदलेगा मौसम का मिजाज, इसकी सही जानकारी मिलने से सबसे ज्यादा किसानों को ही फायदा होगा। इसके बाद अब किसान समय रहते अपनी फसलों को मौसम के बदलते मिजाज के अनुरूप बचा सकेंगे, साथ ही मौसम के अनुरूप कोई भी काम करेंगे। कई बार मौसम के कारण फसलों की पैदावार और इसकी कटाई में काफी परेशानी आती है। कई बार खराब मौसम के कारण किसानों को काफी ज्यादा नुकसान का सामना भी करना पड़ता है। लेकिन अब किसानों को परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब पंचायत स्तर पर मौसम केंद्र बन जाने से मौसम की हर एक जानकारी किसानों को आसानी से मिल जाएगी। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। हम उम्मीद करते हैं कि मौसम केंद्र बन जाने से किसानों को पंचायत स्तर पर अब काफी सुविधा मिलेगी। धन्यवाद।